नमस्कार आप सभी को, और बिल्कुल मैं आज से शुरू कर रही हूँ DSSSB NTT के लिए। आपके लिए जितनी हो सके मेरी तरफ से अच्छी अच्छी क्लासेस आपके लिए आएंगी। बिल्कुल यहाँ पर आज के इस वीडियो में हम एक कुछ एक प्रश्न है, हालांकि मैं बताऊँ कि मैं एक मैथ्स टीचर नहीं हूँ अगर सब्जेक्ट से बात करें, बट मैं ऐसे कुछ प्रश्न आपको देने वाली हूँ जिनको आप उनका पैटर्न ज़रूर ध्यान रखें, जिससे कि आपको इस तरह के क्वेश्चन जैसे ही मिले आप तुरंत उसको कर दें। खाली इसमें डेटा जो है थोड़ा बहुत चेंज होता रहेगा, बाकी वही आपकी वैल्यू मिलने वाली है। तो ऐसे मैं प्रश्न देने वाली हूँ। इसके अलावा DSSSB NTT 43/21 के जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो बिल्कुल मेरे से जुड़े हुए हैं, बिल्कुल जानते हैं, टेलीग्राम से भी जुड़े हुए हैं, जिनको काफ़ी सारा स्टडी मटीरियल आपका post specific related subject related जो आपका सौ क्वेश्चन आपके दूसरे सेक्शन में आते हैं उससे रिलेटेड काफ़ी सारे Pdf आपको मिल चुकी है और हम इसको जो आपके एग्जाम तक है बिल्कुल आपको वीडियोस मिलती रहेगी। तो यहाँ पर हम कुछ एक प्रश्न करेंगे जो आपके DSSSB में आए हुए हैं, या आपका मैथ्स का ये वीडियो है। सबसे पहला प्रश्न यहाँ पर मैंने लिया है, इसको आप ज़रूर से ज़रूर ये पैटर्न जिस तरह से मैं करवाऊँ कुछ समझाऊँ उसको आप ज़रूर दिमाग में रखिएगा ताकि आपको काफ़ी हेल्प मिले। इससे पहले भी मेरे काफ़ी वीडियोज़ आ रखे हैं, उनको आप ज़रूर देख लीजिएगा। इस तरह के कुछ एक टिप्स और ट्रिक्स आपको काफ़ी काम देगी। तो यहाँ पर पहला प्रश्न मैंने एक लिया है कि आ, कोई प्याज का मूल्य है चालीस प्रतिशत से घटा घटा दिया जाता है, जिसके कारण वो जो व्यक्ति है वो चार सौ अस्सी रुपये में आठ किलो प्याज ज़्यादा खरीद लेता है। इसका मतलब है कि प्याज का नया और आरंभिक मूल्य क्या है। अब इस तरह का प्रश्न देखते हैं तो उसको कैसे समझ, तो मैं बिल्कुल इसको बेसिक से समझाने वाली हूँ। आप आप जो अपने है खुद की ज़िंदगी से देखिए, व्यवहार में लाके देखिए। अगर कोई प्याज का मूल्य चालीस प्रतिशत तक घटा देंगे, इसका मतलब है कि हम जितना हम घट रहा है उससे कितना ज़्यादा हम खरीद पाएंगे। इसका मतलब जितना घटा रहे हैं उससे हम कितना ज़्यादा हम खरीद पाते हैं, क्योंकि घटेगा तो ज़्यादा खरीदेंगे, पहली बात तो ये कंफर्म है। तो एक चीज़ समझिए कि जैसे कि मैं यहाँ पर आ, कुछ चीज़ ले लेती हूँ समझने के लिए, और यहाँ पर एक्स ये करके कि जैसे ये आपकी ट्वेंटी फाइव परसेंट से आपकी कोई बढ़ रही है, ठीक है, समझने के लिए हम लेते हैं इसकी ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो उसको हम फ्रैक्शन वैल्यू में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो नीचे मैं इसके सौ लगा देती हूँ, मतलब हंड्रेड वाला, तो उसको जब हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन अपॉन फोर, ठीक है, वन अपॉन फोर ही आपका हो जाएगा। अब यहाँ पर हम बात करें अगर कोई वैल्यू बढ़ रही है या फिर उसकी कीमत में वृद्धि हो रही है पच्चीस प्रतिशत से, तो यहाँ पर उसके जो उसको जो खरीदेंगे उसमें कितनी कमी आएगी, तो उसमें जो कमी आएगी वो होगी x अपॉन, यहाँ पर ये जो वैल्यू है x इक्वल टू वन है और ये आपकी y है, तो वो आपकी कमी आएगी x upon x plus y की कमी हो जाएगी। तो कमी कैसे हम बात करें तो आपका वन अपॉन फोर की ये फ्रैक्शन है तो कमी के लिए हम x को x रखेंगे एक और y की वैल्यू यहाँ पर फोर है तो उसका मतलब है वन अपॉन फाइव की यहाँ पर कमी हो जाएगी। अगर किसी भी आ, कोई भी चीज़ है उसकी अगर जो कीमत उसकी दी हुई है उसमें अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट की अगर ज़्यादा ली जाती है कीमत तो उसमें जो हम खरीदेंगे उसमें कमी हो जाएगी बीस प्रतिशत की। बीस प्रतिशत के कैसे मैंने बोला तो वन अपॉन फाइव की अगर अपन परसेंटेज वैल्यू देखें वो क्या हो जाएगी इसकी ट्वेंटी परसेंट। यहाँ पर आप इंटू करके इसका देख सकते हैं, तो इंटू करके देखेंगे तो ये आपकी ट्वेंटी परसेंट आ जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ तो ये है। अब इसको किस तरह से मैंने यहाँ पर किया है उसको आप एक, एक और चीज़ से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको ये बार क्लियर कर देती हूँ। हम्म ये आपकी थी पच्चीस प्रतिशत, ठीक है। पच्चीस प्रतिशत अगर किसी में वृद्धि हुई है, ठीक है, तो, तो उसमें कितना हम कम करेंगे तो वो आपका बीस प्रतिशत कम करेंगे। यहाँ पर वन अपॉन फोर है तो उसमें कमी हो जाएगी वन अपॉन फाइव की, क्योंकि ये आपका x है और ये आपका y है और कमी होगी x upon x plus y की यहाँ पर कमी होगी, ठीक है, इसके बराबर होगी। अब हमने ये कैसे समझा कि कैसे ये कमी हो गई है, अब आप इसको समझिए ऐसे भाई, जैसे कोई भी किसी का मूल्य था सौ रुपये, पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि मतलब सौ का पच्चीस प्रतिशत हम निकालें तो पच्चीस हो जाएगा, तो मतलब एक सौ पच्चीस की वो चीज़ हो गई है, ठीक है। कोई भी हम बात करें, कोई भी पैकेट है वो आपका सौ रुपये का था और उसमें पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि हो गई है तो उसमें एक सौ पच्चीस का वो हो गया है। तो यहाँ पर हम बात करें कि अब वो जो है उसको वहाँ पर कितना कम करना चाहिए, तो 125 पे कितने की यहाँ पर आ, हम वृद्धि की बात करें तो 125 यहाँ पर हम नीचे लेंगे, तो यहाँ पर 25 की ये हुई है तो इसको हम काट देंगे इस तरह से, तो इसकी नई वैल्यू वही आ जाएगी वन अपॉइंट फाइव और ये इसको ट्वेंटी परसेंट। इसका मतलब है कि इसको कितनी कमी करनी है वही आपको बराबर लाने के लिए ट्वेंटी परसेंट की इसको कमी करनी होगी। तो वही चीज़ आ गई वन अपॉन फोर की अगर कोई चीज़ बढ़ रही है तो उसको कम करने के लिए वन अपॉन फाइव उस पर कमी करनी पड़ेगी उसकी खरीदने में, तभी हम वो बराबर कर पाएंगे उस चीज़ को। अपना बजट जो अपन लेके चल रहे हैं सौ रुपये में अपन को चीज़ खरीदनी है, अगर उसकी इतनी वैल्यू बढ़ जाती है तो अपन को वो चीज़ उतनी ही कम खरीदनी पड़ेगी। तो वो चीज़ का आपको ये रेशो समझ लेना है। अब इसको कैसे सॉल्व करना है अब समझिए। अब यहाँ पर सीधी हम बात कर रहे हैं कि बढ़ा कितना, और यहाँ पर मैं प्लस एक्स नहीं लिखूंगी, यहाँ पर मैं प्लस की बात कर रही हूँ, ठीक है, लेकिन यहाँ पर तो घटा है, तो घटने के लिए मैं यहाँ पर फोर्टी अपॉन हंड्रेड, इसका मतलब इसकी जो फ्रैक्शन वैल्यू है वो आपकी टू अपॉन फाइव हो जाएगी। इसका मतलब है कि घटा है, इसका मतलब बढ़ा कितना होगा, तो टू अपॉन एक्स यहाँ पर वाई होता है और एक्स प्लस वाई ये बनता है, इसका मतलब पाँच में से दो हम घटा देंगे तो इसकी ये वाली बड़ी है, ठीक है। मतलब अगर चालीस प्रतिशत से कोई घटा है, इसका मतलब है उसको हम बढ़ा देंगे तभी उस जो अपने पास जो चीज़ है या फिर इतने पैसे हैं उनमें हम वो चीज़ खरीद पाएंगे। I hope आप समझ पा रहे होंगे। आ, तो ये आपकी ये वाली वैल्यू आ चुकी है। अब इससे हम आगे की चीज़ें करेंगे। अब मैं यहाँ पर इसको, हाँ, अब जो बात की जा रही है कि टोटल हम बात करें फ्रैक्शन में, अगर आपने चीज़ें सीखी हो तो फ्रैक्शन में जो नीचे की वैल्यू है वो टोटल हो जाएगी, वो ऊपर की आपकी जो इसमें से आपका कितना बड़ा है कितना कम हुआ है वो हो जाएगा। तो दो दो बटे तीन के बराबर कितना हो जाएगा कि वह आठ ज़्यादा खरीद पाता है। या तो आप इसको बराबर ले जाके कर सकते हैं या फिर एक और चीज़ समझ सकते हैं कि ये इससे कितना गुना है, ये इससे चार गुना है, इसका मतलब ये नीचे वाली वैल्यू भी इससे चार गुना होगी, तो इसका मतलब है बारह। इसका मतलब है कि वो टोटल जो है वो बारह खरीदता था, लेकिन अभी है इसमें चेंज क्या आया है कि अभी आठ ज़्यादा खरीद रहा है। समझ आ गया, मतलब बारह तो वो खरीदता था लेकिन अभी जो है जैसे कि इसमें चालीस प्रतिशत घटा दिया है तो अभी वो आठ ज़्यादा खरीद रहा है। अब यहाँ पर पूछा है कि उसमें चार सौ अस्सी रुपये में जो है वो आठ के जी ज़्यादा खरीद रहा है, तो प्याज का नया और आरंभिक मूल्य, ठीक है। तो अभी हम बात करें चार सौ अस्सी में हम अगर ये बराबर हैं, चार सौ अस्सी में हम बारह किलो अगर ख़रीद रहे थे तो बारह का भाग हम इसमें देंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा यहाँ पर चालीस, ठीक है। तो इसमें आरंभिक मूल्य तो इसका चालीस था। अब हम बात करते हैं कि ये आठ किलो ज़्यादा खरीद रहा है तो इसका मतलब बीस, मतलब टोटल ये खरीद रहा है बीस किलो खरीद रहा है, तो इसका मतलब है चार सौ अस्सी रुपये में बीस किलो अब खरीद रहा है, तो इसका मतलब है कि अब कितना हो जाएगा चौबीस। तो इसका पहले वाला मूल्य तो चालीस रुपये किलो था, अभी जो ये कम होके कितना हो गया है चौबीस रुपये किलो, तो वो आठ किलो है ज़्यादा खरीद रहा है। इसका मतलब इसमें ऑप्शन थ्री जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये पैटर्न आप जो है चाहे इस तरह से समझ लीजिए या फिर आपके पास बुक में जिस तरह से है वो समझ लीजिए। इस तरह के प्रश्न आते रहते हैं तो ये आप इस तरह का पैटर्न का प्रश्न ज़रूर से ज़रूर प्रैक्टिस करके जाइएगा। I hope आप इस तरह से ज़रूर उसको समझ पाएंगे और आपको एक बार में समझ नहीं आएगा। अगर आप और भी इस तरह से प्रश्न करना चाहते हैं, ये मेरा वीडियो को लाने का मकसद ये था कि आप इस तरह के प्रश्नों पर प्रैक्टिस करें ताकि आपको कोई भी प्रश्न आगे आए तो उसको आप सॉल्व कर सकें। पहला प्रश्न आपका हो चुका है जिस पर काफ़ी प्रश्न आते रहते हैं बार बार। दूसरा हम पैटर्न देखते हैं।
एक और पैटर्न है, इसको भी आप रट लीजिए बढ़िया से एकदम, ये प्रश्न खूब आते रहते हैं, बस आपका डेटा चेंज हो जाता है। इसमें है कि कोई सीआई है, इसमें चार वर्ष में जो है स्वयं की तीन गुना हो जाती है और उसी जो आपकी रेट रहती है समान दर पर वो सीआई जो है आपका कितने वर्षों में नौ गुना हो जाएगा। इसमें जो आपको ये नौ गुना देंगे या तो नौ गुना दे देंगे, सोलह गुना दे देंगे, सत्ताईस गुना दे देंगे। इसका मतलब है कि आपको इस तरह के जो देंगे ना वो आपको देंगे, जैसे दो की जो पावर टू अगर हम रखें तो चार हो जाएगी, थ्री की पावर थ्री रखें तो ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। इस तरह से पावर वाली वैल्यू आपको देंगे ऑलमोस्ट, ठीक है। तो इस तरह से आप इस पैटर्न को ज़रूर से ज़रूर रट लीजिएगा, समझ लीजिएगा, ताकि आप ऐसे जैसे ही प्रश्न देखें उसको तुरंत उसी टाइम आप सॉल्व कर पाएँ, ठीक है। अब इसको कैसे करना है मैं बिल्कुल यहाँ पर समझा दे रही हूँ आपको। तो आपको सबसे पहले एक चीज़ रखनी है, टाइम करना है इधर, ठीक है, टाइम लिख देना है। और इधर वो कितनी गुना हो रही है, मतलब कितना ज़्यादा हो रही है, दो गुना हो रही है, तीन गुना हो रही है, वो आपको गुना यहाँ पर लिख देना है, कितना मल्टीपल या फिर कितना चेंज उसमें आ रहा है वो है, ठीक है। अब यहाँ पर बोला गया है कि वो चार वर्षों में, तो यहाँ पर मैं चार लिख देती हूँ। पहली वाली तीन गुना हो गई है, इसका मतलब है कि हमें तीन का लेके चलना है। तीन का बेस यहाँ पर लेके चलते हैं, तीन की पावर एक अगर मैं करूँ तो क्या हो जाएगा, ये तीन ही हो जाएगा, तीन की पावर एक तीन हो जाएगा, ठीक है, ये मैं लिख दूँ। अब यहाँ पर पूछा है कि यहाँ पर क्या वैल्यू आएगी कि ये वाली जो है वो नौ गुना हो जाएगी। नौ गुना को हम तीन के सेंस में कैसे लिखेंगे, तीन की पावर दो, समझ आ गया होगा, तीन की पावर दो। तो यहाँ पर आपको इस तरह से ये पैटर्न बनाना होगा जिससे कि आपका इसका आंसर आए। अब इसका आंसर आप कैसे लिखेंगे, तो इस पावर को जो है यहाँ ले जाएंगे और इससे इंटू कर देंगे, समझ आ गया, इससे इंटू कर देंगे तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर कितना आ गया, आठ आ गया। तो इसका आंसर जाएगा कि अगर नौ गुना जो है वो कितने सालों में हो जाएगी, वो आपके आठ सालों में हो जाएगी। वैसे ही अगर आपको दे दे कि वह चार सालों में वो हो जाती है कितने गुना, भाई दो गुना हो जाती है, तो वो सोलह गुना कितने सालों में हो जाएगी, तो मैं यहाँ पर टाइम लिख देती हूँ, ठीक है, भाई चार सालों में वो दो गुना हो जाती है, ठीक है, गुना अगर आपको इस तरह से बोले चार सालों में दो गुना हो जाती है तो बताओ वो सोलह गुना कितने सालों में होगी, तो सोलह गुना मैं दो के सेंस में कैसे लिखूंगी, तो दो की पावर चार यहाँ पर लिखूंगी, तो ये चार जो है वो यहाँ पर इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा और वो क्या हो जाएगा, चार चौक सोलह, तो ये सोलह सालों में कितने हो जाएगी यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है।
अब मैं आपको एक और प्रश्न यहाँ पर समझा देती हूँ, जो कि आपका है, भाई कोई आपका जो राशि है, अमाउंट है, वो आपका सी आई मत की रेट पर या फिर चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर पाँच वर्ष में जो है, टाइम आपका पाँच वर्ष है, उसमें आपका कितना हो जाता है, दो गुना हो जाता है, ठीक है। तो मैं दो गुना को यहाँ पर दो की पावर ए, एक लिख दूँगी। अब बताओ कि वह कितने वर्षों में, टाइम बताना है, कितने वर्षों में वह आठ गुना हो जाएगी। आठ गुना मतलब दो की पावर में कितने लिखे, तीन, तो इसका मतलब ये आठ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब यहाँ पर टाइम क्या जाएगा, वो आठ को पाँच से इंटू कर दो, तो ये तो आपका आ जाएगा चालीस। अब आपको समझ आ रहा होगा कि अगर यहाँ पर दो गुना नहीं पूछ के पूछ लेता कि दो चार गुना हो जाती तो मुझे यहाँ पर दो की पावर दो लिखना पड़ता। तो इसका जो मेन अगर फॉर्मूला हम बात करें तो वो ये होता है कि पाँच तो पाँच लिख दो, ये आपका इंटू में लिख दो, और जो इसकी पावर है वो आपकी नीचे आ जाती है। अगर आप पे टू पे भी कोई पावर है, एक का तो कोई मतलब अगर मैं यहाँ पे रखूँ कोई मतलब नहीं है, इसलिए मैंने सीधा का सीधा जोड़ दिया। अगर यहाँ पर इसके भी कोई पावर होती है, पाँच साल में चार गुना हो जाती तो मुझे दो की पावर दो लिखना पड़ता, तो यहाँ पर मैं क्या है, ये दो की जो पावर यहाँ पर लिखी है वो मुझे यहाँ लानी पड़ती, तो मैं इसे चार से काट देती चार बार, तो यहाँ पर इस साल कितने हो जाते, बीस हो जाते। अगर यहाँ पर एक ही है तो चालीस साल है, ठीक है। तो ये आप पैटर्न अच्छे से रट लीजिए, समझ लीजिए, ये केवल आपका सी आई का पैटर्न है। बाकी एस आई का अगर आपको नहीं पता है तो वो भी मैं आगे आने वाले दिनों में बता दूंगी। बाकी वो ईजी है, उसमें क्या करते हैं चलो मैं बता ही देती हूँ। ठीक है, अगर इसमें पूछते हैं कि भाई इतने दिनों में अगर बोल दिए कि कितनी पाँच गुना हो गई, पाँच गुना हो गई कितने सालों में, बीस सालों में हो गई, तो बताओ वो दस गुना कितने सालों में हो जाएगी, ठीक है। भाई पाँच गुना तो वो बीस सालों में हो गई, अब वो कितने सालों में इतनी हो जाएगी। तो यहाँ पर जो पहले वाली जो हो गई उसमें से एक माइनस कर दो, तो यहाँ पर पाँच में से एक माइनस किया तो चार आ गया, और तो टाइम का टाइम यहाँ पर लिख दो, और कितनी मुझे करनी है, ये आपका दस गुना करनी है तो एक माइनस कर दो, ये आपका नौ हो जाएगा, इसको इससे काट दो, और ये आपका पैंतालीस सालों में जो है वो कितनी गुनी हो जाएगी, दस गुनी हो जाएगी। ये आपका इसका है, किसका, एस आई का है, जो पहले पैटर्न बताया वो आपका सी आई का था। ये दोनों आप रट, रट लीजिए। इस पर इस तरह से आपके तीन प्रश्न तैयार हो गए हैं। अगला एक और पैटर्न हम देखते हैं। इस तरह के भी काफ़ी प्रश्न आपको आते हैं, कई लोगों को इनका नहीं पता होता है क्या करें। इस तरह से और भी तरह के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, जैसे कि अभी इसका रिमाइंडर क्या निकलेगा, यूनिट डिजिट क्या निकलेगी, इस तरह से इसके काफ़ी सारे पैटर्न हैं करने के। लेकिन आप एक चीज़ ज़रूर कर सकते हैं जिस पर आप बार बार प्रैक्टिस करें, और आप जब एग्ज़ाम में जाएंगे तो उससे भी अगर आप उस मेथड से भी करेंगे तो आप बहुत जल्दी उसका आंसर निकाल पाएंगे। तो इसमें एक, एक काफ़ी अच्छा मेथड ये है कि इस तरह के जितने भी प्रश्न आए, जैसे उसमें चाहे ऐसे जो आपकी इसमें जो पावर दी गई है वो इतनी सी क्या अगर थ्री डिजिट में हो तो भी आप बहुत ही ईजीली आप निकाल सकते हैं, ठीक है। अब इसमें आपको क्या करना है, जितनी भी डिजिट है उसको चार से अपन डिवाइड करेंगे और जितना उसका जो यहाँ पर छोटा हम कर सकते हैं उतना हम देख पाएंगे। अगर ग्यारह में हम चार का भाग देंगे तो कितना बच जाएगा, क्योंकि चार पूरा भाग तो जाता है नहीं, आठ तक ही जाता है तो तीन बच जाती है। इसका मतलब है कि अगर ग्यारह में हम चार का भाग देते हैं तो यहाँ पर तीन की पावर कितनी बच जाएगी, तीन बच जाएगी, ठीक है। ये मेरा हो गया, तो इसका मतलब है तीन की पावर तीन जो कितना हो जाएगा। अगला है यहाँ पर तीन की पावर बारह है तो इसका मतलब बारह में पूरा का पूरा भाग चल जाएगा, तो यहाँ पर हम तीन की पावर चार ही लिख देंगे। तो तीन की पावर अगर हम चार लिखते हैं तो वो कितना हो जाता है, इक्यासी, एटी वन। अगला आपका है अगर हम थ्री जो थ्री की पावर थर्टीन है तो एक बचेगा, तो इसका मतलब है कि थ्री की पावर वन अगर हम लिखेंगे तो वो कितना आ जाएगा आपका तीन आ जाएगा। इसके अलावा थ्री की पावर अगर फोर्टीन है, फोर्टीन में चार का भाग देंगे दो बचेगा। थ्री की पावर टू अगर हम लिखेंगे तो वो यहाँ पर आ जाएगा नौ। अब इसको आप जोड़ लीजिए, कितना आ जाएगा यहाँ पर, ये आपका तीस हो जाएगा, ये आपका नब्बे हो जाएगा, तो एक सौ बीस आ रहा है। अब एक सौ बीस में आप देख लीजिए कि किस किस का भाग जाएगा, दस का जा रहा है, बारह का जा रहा है, आठ का जा रहा है, लेकिन सात का नहीं जा रहा है। तो इससे आप ये आप अच्छे से समझ लीजिए। इस तरह की जो भी चीज़ें आती है आपको चार से उसको आप डिवाइड कीजिए, जितना छोटा आप इसमें लेंगे जो बच जाएगा उसको उसकी पावर में रख लीजिए, उसका जो आप है ये निकाल सकते हैं वैल्यू कितनी आ रही है या फिर मान कितना आ रहा है, फिर आप उसको जोड़ दीजिए, फिर जो भी पूछ रहा है वो आप उसका जवाब यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे कि अभी यहाँ पर आंसर आ गया, अब इसमें पूछ लेता है कि अगर इस पूरी डिजिट को जोड़ने पर भाई इसमें अगर हम तीन का भाग देते तो क्या बचता, चार का भाग देते तो क्या बचता, सात का भाग देते तो क्या बचता, मतलब उसमें अगर हमें पूछ ले रिमाइंडर बस शेषफल क्या बचता तो भी हम इसमें भाग दे करके वो पता कर सकते हैं। तो ये आपका पैटर्न, ये भी आप अच्छे से ध्यान रखें, इस तरह से प्रश्न खूब पूछे जाते हैं, तो ये भी आपको समझ आ गया होगा। एक और पैटर्न हम देख लेते हैं। एक आपका इस तरह के जो मिक्सचर का क्वेश्चन भी काफ़ी पूछे जाते हैं, इसको भी आप ज़रूर अच्छे से प्रैक्टिस करें और समझें। इसमें खाली डेटा ही आपको ज़्यादातर चेंज मिलता है। तो आपको क्या करना है इसमें, भाई इसमें एक आपका एसिड है, वाटर का यहाँ पर रेशियो दिया गया है, तो आप एसिड यहाँ पर ले सकते हैं, वाटर यहाँ पर ले सकते हैं। अब इनका क्या कुछ दिया गया है वो आप अच्छे से लिख लीजिए। पहला आपका सात और फिर आपका पाँच है, फिर आपका जो चेंज हो जाता है वो क्या हो जाता है, चार और तीन हो जाता है, जबकि हमने तो मिलाया क्या है, पानी ही मिलाया है, तो इसमें चेंज नहीं आना है, इसी में चेंज आना है। इसलिए अपन क्या करते हैं, एसिड की जो वैल्यू है वो दोनों में ही समान कर लेते हैं। अब समान हम कैसे करेंगे, तो सात और चार में ऐसा कौन सा हम कॉमन करें, भाई सात में भी जैसे कि अट्ठाईस आते हैं, वो चार में भी क्या है अट्ठाईस आते हैं। या तो आप इसका जो है चार को सात से इंटू कर दो या फिर सात को चार से इंटू कर दो तो बराबर हो जाएगा। समझ आ गया ना, आप एक बार में समझ नहीं आएगा, इसकी प्रैक्टिस करो खूब बार बार तो आपको समझ आएगा। तो यहाँ पर मैं दोनों पे ही अप्लाई होगा, तो यहाँ पर मैं चार से इंटू कर दे रही हूँ और यहाँ पे मैं सात से।
तो यहाँ पर क्या यहाँ पर मेरे को आंसर मिलने वाला है, तो ये आपकी नई वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी, ये आपकी अट्ठाईस हो जाएगी, ठीक है, और ये आपकी बीस हो जाएगी, ठीक है। इसमें आपकी अट्ठाईस हो जाएगी, भाई एसिड तो मैंने बराबर कर दिया है, और ये आपकी इक्कीस हो जाएगी। तो इसका मतलब है कि यहाँ पर क्या आ गया है भाई, चौदह लीटर जल मिलाया है। इसका मतलब है कि यहाँ पर तो एक ही आ रहा है, इसका मतलब है कि बीस था पहले, एक में चेंज आया है, इसका मतलब है कि एक जो है वो किसके बराबर है, वो आपके चौदह के बराबर है। एक किसके बराबर है, चौदह के बराबर है। तो यहाँ पर हमें जानना है कि अम्ल की मात्रा कितनी है, तो चौदह को जो है अट्ठाईस से गुणा कर दीजिए, आंसर क्या आ जाएगा, थ्री नाइन्टी टू। इसमें आपको कुछ भी पूछे आपको इनको जो है रेशियो इनका बराबर करना पड़ता है, भाई देखना है भाई बराबर उसी को करना है जिसको नहीं मिलाया जा रहा, जिसको नहीं छेड़ा जा रहा है, और बाकी जिसको मिलाया जा रहा है उसमें तो चेंज आना ही चाहिए। अगर आपका भाई एसिड मिलाया जाता तो आपको एसिड को नहीं रखना था, आपको वाटर को बराबर रखना था, उसमें वाटर में चेंजेस करने थे, एसिड में नहीं करने थे, तो वो आप ज़रूर ध्यान रखना है यहाँ पर। तो इस पैटर्न पे भी आप अच्छे से वर्क कीजिए, काफ़ी अच्छा आपका ये वाला क्वेश्चन भी अच्छे से सॉल्व हो जाएगा। एक और प्रश्न हम यहाँ पर देख लेते हैं। अगला यहाँ पर पैटर्न है वो हम सीखने वाले हैं। तो इस तरह के प्रश्न हैं, काफ़ी में आपके काम आएंगे, बिल्कुल आप अच्छे से इसको समझ लीजिएगा। अब इसको समझिए आप, जैसे कि अगर कोई रूट इस तरह से होता है, इसका मतलब अगर मैं चार पे लिख रखी हूँ, उसकी मतलब अगर पावर में अगर हम लिखें तो यहाँ पर लिखा गया है चार की पावर वन अपॉन टू, ठीक है। इसका मतलब है कि चार पर हम रूट लगा सकते हैं। समझ आ गया आपको। और अगर यहाँ पर तीन लिखा जाता है, यहाँ पर आठ हो, इसका मतलब हमें आठ का जो क्या निकालना है, इसका मतलब दो आ जाएगा, ठीक है। ये आपका वन अपॉन थ्री का साइन यहाँ पर ये आ जाएगा, इसका मतलब ये होता है। अब इनको तो हमने इस तरह से समझा है, बट एक बार इस पर अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर आप समझिए कि दस की पावर यहाँ पर क्या है, वन अपॉन सिक्स, तीन की पावर यहाँ पर है वन अपॉन फोर, पच्चीस की पावर यहाँ पर है वन अपॉन ट्वेल्व। अब यहाँ पर अपन को इनको क्या करना है कि घटते हुए क्रम में लगाना है। पहले तो हमें देखना होगा कौन सा बड़ा है, फिर उसे छोटा, फिर उसे छोटा। इसके लिए हम करेंगे इनका क्या ले लेंगे, छः चार और बारह का एलसीएम क्या आ जाएगा। तो छः चार बारह का एलसीएम यहाँ पर क्या आ जाएगा, चौबीस, ठीक है। तो ये तो कितनी बार चला गया, चार बार। इसका मतलब है हमें दस की पावर चार देखनी है, पहला तो ये है। इसकी भी चौबीस, इनको इंटू कर देंगे ना भाई इससे, तो चार यहाँ पर, तो यहाँ पर छः आ गया, तो तीन की पावर छः। अगला है पच्चीस, तो पच्चीस की पावर यहाँ पर दो। अब आप इनको इजीली सॉल्व कर सकते हैं और उनको आप बता सकते हैं कि इनका ऑर्डर क्या रहने वाला है, ठीक है। आई होप आपको ये समझ आया होगा। तो अगर हम दस की पावर अगर हम देखें तो वो कितना हो जाएगा, अगर हम यहाँ पर बात करें तो हो जाएगा यहाँ पर दस हज़ार, पच्चीस की पावर यहाँ पर ये छः सौ पच्चीस, और यहाँ पर तीन की पावर की हम बात करें तो तीन की पावर तीन तो यहाँ पर कितना हो जाता है सत्ताईस, तीन की पावर चार यहाँ पर एटी वन और तीन की पावर सिक्स यहाँ पर क्या हो जाएगा टू फोर्टी थ्री, ठीक है। और ये थ्री की पावर आई थिंक सिक्स निकाल, तो यहाँ पर सिक्स की पावर सॉरी थ्री की पावर सिक्स क्या होगा सिक्स ट्वेंटी नाइन। अब यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा, घटते हुए क्रम में लगाना है तो पहला आ जाएगा आपका ये वाला, मतलब दस की पावर सिक्स वाला सबसे बड़ा है, फिर उसके बाद सिक्स ट्वेंटी नाइन, फिर ये बड़ा है, सबसे छोटा आपका सिक्स ट्वेंटी फाइव, इसलिए आपका ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। ये आपको ज़रूर देख लेना है। यहाँ पे मैंने सीधा ये वाला कर लिया, ये वाला तो आपका थ्री की पावर फाइव होता है, इसको एक और बार मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री की पावर सिक्स आ जाएगा। इससे हम यहाँ पर इनको देख सकते हैं कि कौन सा बड़ा होगा, छोटा होगा, मिडिल पावर मिडिल में कौन सा होगा। तो इस तरह से आप इस पैटर्न को भी अच्छे से आ, मतलब ध्यान में रख सकते हैं। रटने का तो मैं नहीं कहूँगी, बट आप इनको समझिए, बार बार इनकी प्रैक्टिस कीजिए। इस तरह के प्रश्न बहुत बार रिपीट होते रहते हैं, तो ये कुछ एक पैटर्न है, फिक्स्ड पैटर्न है, ऐसा समझिए। आई होप आप इनको ज़रूर देखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। और इस तरह के मेरे और भी पिछले वीडियोस हैं, पिछले NTT के अंदर भी मैंने करवाए हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। बाकी आने वाली जो कुछ एक दिन हैं उनमें आप बिल्कुल इस तरह के वीडियोस आपको मिलेंगे हर एक सब्जेक्ट को लेकर के। तो मैं बिल्कुल पूरी कोशिश करूँगी जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. और चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। और अब तक के जितने भी मैंने शेयर किए हैं वीडियो, मैं आपकी प्लेलिस्ट पूरी शेयर कर दूंगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। टेलीग्राम चैनल आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा जो कि NTT के लिए है, और अपना फीडबैक आप ज़रूर दीजिएगा। So thank you for watching. आज के इस वीडियो में इतना ही।